नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jai Academy में। दोस्तों, अध्ययन सामग्री के अंतर्गत आज हम बात करेंगे मौलिक कर्तव्य के बारे में। मौलिक कर्तव्य के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और मौलिक कर्तव्य कितने हैं अपने संविधान में, मौलिक कर्तव्य का निर्माण किस तरह किया गया, उसका पूरा इतिहास जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बात करते हैं मौलिक कर्तव्य के बारे में। मौलिक कर्तव्य मूल संविधान में इसकी चर्चा नहीं थी, लेकिन बाद में मौलिक कर्तव्य क्यों आया, कैसे आया, इसके बारे में थोड़ा सा हम जानने का प्रयास करेंगे। जी हाँ, मौलिक कर्तव्य मूल संविधान में नहीं था, परंतु 1975 में जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हुआ, उस दौरान मूल कर्तव्य की आवश्यकता विशेष रूप से महसूस हुई, क्योंकि उस समय जो है पूरे देश में भयंकर रूप से अराजकता और उपद्रव फैल गया था, जिसको लेकर के सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया गया और 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्य को जो है जोड़ने का काम संविधान में किया गया। 1976 में जब जो है सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया गया तो उसके अंतर्गत 1976 में 10 मौलिक कर्तव्यों का समावेश किया गया संविधान में। जी, और 2002 में एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, जो आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य हुआ, जो 6 से 14 वर्ष तक की उम्र के बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना था 2002 में। और अगला जो आपका क्रम आता है, मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से प्रेरित होकर के लिया गया। जी हाँ, कभी-कभी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया या किस देश से इससे प्रभावित होकर के जोड़ा गया। तो मूल कर्तव्य को जो है रूस के संविधान से प्रभावित होकर के जो हमारे देश में जोड़ा गया। अगला बिंदु आपका है इसमें बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में 10 मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया, जिसकी चर्चा ऊपर हम कर चुके हैं। और मौलिक कर्तव्य को भाग 4 का के अंतर्गत संविधान में समावेश किया गया। और इसी तरह अनुच्छेद 51 का के अंतर्गत जो है मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में जोड़ा गया है। जो है ग्यारहवां आपका कर, जो मौलिक कर्तव्य है वो छियासठवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया कि 6 से 14 वर्ष तक की उम्र के बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना। तो ये रही बात जो है मौलिक कर्तव्य की। इसी क्रम में हम बात करेंगे ग्यारह पूरा जो है ग्यारह मौलिक कर्तव्य जो है उसकी पूरी सूची क्या है और उसको हम जानें जान लें।
तो मूल कर्तव्यों की सूची में बात करें तो पहला आपका मौलिक कर्तव्य है संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। इसी क्रम में दूसरा है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखें और उनका पालन करें। तीसरा मौलिक कर्तव्य है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। चौथा मौलिक कर्तव्य है देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। पांचवा मौलिक कर्तव्य भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभाव से परे हों। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हैं। आपका छठवां मौलिक कर्तव्य है हमारी संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परिरक्षण करें। सातवां मौलिक कर्तव्य, प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करें और संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। आठवां मौलिक कर्तव्य, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववास, ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। नौवां है, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। दसवां मौलिक कर्तव्य है आपका व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है छः से चौदह वर्ष तक की उम्र के बीच अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना। यह कर्तव्य छः संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया। तो ये रही बात जो है आपका मौलिक कर्तव्य के बारे में, जिसको जानना बहुत ही ज़रूरी है। मौलिक अधिकार जिस तरह ज़रूरी उसी तरह मौलिक कर्तव्य भी ज़रूरी है। जहाँ शब्द अधिकार जुड़ा हुआ वहीं कर्तव्य भी जुड़ा हुआ है। बिना अधिकार के जो है कर्तव्य की बात करना नाजायज़ होगा। तो इसी तरह आपका घर, परिवार और देश, समाज हर जगह है। जहाँ आपका अधिकार बनता है वहीं आपकी, आपका कर्तव्य भी बनता है। तो रही बात दोस्तों मौलिक कर्तव्य की, जिसके बारे में हमें जानना अति आवश्यक है, क्योंकि देश, समाज सबके प्रति हमारे जो कर्तव्य हैं उसका निर्धारण तो हम संस्कार से ही लेते हैं, लेकिन देश के प्रति जो संवैधानिक मौलिक कर्तव्य है उसको भी जानना ज़रूरी है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें और शेयर भी किया करें, कमेंट्स भी ज़रूर करें, जिससे हम आगामी वीडियो में कुछ सुधार कर सकें और आपके लिए और अच्छा कंटेंट्स प्रदान कर सकें। Thank you दोस्तों।